नमस्कार, आज के वीडियो में अपन मुगलकालीन कला के बारे में पढ़ेंगे। तो कला एवं स्थापत्य की दृष्टि से देखें तो मुगल काल अत्यंत विकसित था और यह विकास क्रमिक चरणों में हुआ। समय तथा मुगल सत्ता में परिवर्तन के साथ साथ कला व स्थापत्य के क्षेत्र में भी परिवर्तन दृष्टिगोचर होते हैं। कला में सम्मिलित रूप से चित्रकला एवं संगीत के विभिन्न मिश्रित लक्षण प्राप्त होते हैं। जैसे पहले अपन देखें चित्रकला तो मुगल काल में चित्रकला की नींव वास्तविक रूप से हुमायूं के काल में पड़ी। हुमायूं ने अपने ईरान प्रवास के दौरान वह फारसी चित्रकला से अधिक प्रभावित हुआ और उन्होंने मीर सैयद अली व अब्दुल समद, इन ये दो जो चित्रकार थे, उनको वह भारत लाया और हमजा नामा या दास्तान अमीर हमजा का चित्र संग्रहित करवाया। इनके चित्रों में राजस्थानी या उत्तर भारतीय शैली का भी मिश्रण दिखाई देता है। फिर अकबर के काल में हिंदू व फारसी शैलियों की मिली जुली चित्रकला का विकास हुआ और इस काल की कृतियों में शैली के अलावा विषय वस्तु भी हिंदू धर्म से ली गई। फारसी कहानियों को चित्रित करने के साथ साथ महाभारत, जिसका फारसी में राम नाम है रजमनामा, रामायण आदि से संबंधित विषयों पर भी चित्र बनाए गए। भारतीय दृश्यों पर चित्रकारी करने के रिवाज से, रिवाज के बढ़ने से चित्रकला, चित्रकारी पर ईरानी प्रभाव कम हुआ और अकबर ने चित्रकारी के विकास हेतु एक अलग विभाग भी बनाया था, जिसका नाम था तस्बीर खाना। और इस युग की चित्रकला की विषय वस्तु प्राकृतिक दृश्य, फारसी व हिंदू पौराणिक गाथाओं पर आधारित दरबारी घटनाएँ, छवि चित्र आदि थे। और अकबर के समय फारसी चित्रकारों के अलावा दसवंत व बसावन जैसे गैर मुस्लिम चित्रकारों का भी अग्रणी स्थान था। रंगों की दृष्टि से देखें तो भारतीय रंगों में फिरोजी व लाल रंग का प्रयोग बढ़ा तथा ईरानी सपाह शैली की जगह भारतीय वृत्ताकार शैली अपनाई गई। यूरोपीय कला के समावेश से प्रकाश व छाया अंकन विधि का भी प्रयोग किया गया। इस युग में भित्ति चित्रों का पहली बार प्रयोग प्रारंभ हुआ और जो फतेहपुर सीकरी के भवन, भवनों के जो भित्ति चित्र हैं, उन पर अपन देखें तो बौद्ध प्रभाव भी दृष्टिगत होता है।
तो इनके समय में जो प्रमुख ग्रंथ चित्रित किए गए वो थे अकबरनामा, रजमनामा, तूतीनामा, अनवर ए सुहेली, खानदान ए तैमूरिया आदि मुख्य चित्रांकित ग्रंथ थे अकबर के समय। फिर जहांगीर के शासनकाल में देसी व विदेशी मिश्रित शैलियों से बनी जो मुगल चित्रकारी है, वो प्रयोग की पद्धति का महत्व कम होकर उसके स्थान पर छवि चित्र, प्राकृतिक दृश्यों व व्यक्तियों के जीवन से संबंधित चित्रण की परंपरा प्रारंभ हुई। इस तरह छवि चित्रण छवि चित्रण तुलना में पांडुलिपि चित्रण का महत्व कम हुआ और रूपवादी शैली के अंतर्गत यथार्थ चित्रों को बनाए जाने का प्रयास किया गया। चित्रों में कुछ नवीन प्रयोग भी हुए, जैसे चित्रों में चौड़े हाशिया का प्रयोग प्रारंभ हुआ, जिसमें फूल पत्तियों, मानव आकृतियों से अलंकरण किया जाता था। और जहांगीर के समय के जो प्रमुख चित्रकार थे वो थे बिशनदास, उस्ताद मंसूर, अबुल हसन, मनोहर आदि इनके समय के मुख्य चित्रकार थे। फिर शाहजहां के युग में स्थापत्य कला की तुलना में चित्रकला का महत्व कुछ कम हुआ, किंतु रेखांकन व बॉर्डर बनाने में उन्नति हुई। चित्रकारी में रंगों की चमक व अलंकरणों की अधिकता से जो चित्र थे उनमें सुंदरता बढ़ी, किंतु मौलिकता और जो सजीवता है वो कम हुई। फिर औरंगज़ेब ने चित्रकला को इस्लाम के विरुद्ध कहकर इस पर प्रतिबंध लगा दिया। सत्रहवीं सदी के अंत में दक्षिण में मुगलों के प्रवेश के साथ जहाँ जिस शाही शैली का विकास हुआ, वह दक्कनी कलम के नाम से प्रसिद्ध हुई। फिर बाद जो उत्तरोत्तर मुगल शासक हैं उसमें अपन देखें तो मोहम्मद शाह रंगीला के काल में चित्रकला का फिर से उत्थान हुआ। इसके अलावा मुगल काल में क्षेत्रीय कलाओं जैसे राजपूत शैली व पहाड़ी शैली का विकास हुआ। तो मुगल कला व क्षेत्रीय कला ने क्षेत्रीय कला ने परस्पर एक दूसरे को काफ़ी प्रभावित किया। तो फिर संगीत कला में देखें तो संगीत कला में हिंदू मुस्लिम सैनी का, शैली का प्रयोग सर्वप्रथम अमीर खुसरो के समय प्रारंभ हुआ, जो कि मुगल काल में, अकबर के काल में भी विकसित हुई। और साथ ही भारतीय राजाओं के दरबार में भी संगीत कला में विदेशी प्रभाव मौजूद थे। अकबर, जहांगीर व शाहजहां के काल में संगीत अपने चरम पर था और इनके समय दरबारी संगीतकारों के अतिरिक्त बड़े-बड़े नौबत भी बने। और इस समय जो प्रमुख संगीतज्ञ थे वो थे तानसेन और मालवा के शासक बाज बहादुर, ये दोनों प्रसिद्ध थे। तानसेन ने ध्रुपद गायन को विकसित किया, जिसमें भारतीय संगीत की विशेषताएँ मौजूद थी।
इसके अतिरिक्त कुछ प्रमुख वाद्य यंत्र भी थे, जिनमें है बीन, तंबूरा, सितार, सरमंडल, रबाब आदि। शाहजहां के समय खुशहाल खां व विश्राम खां टोड़ी राग के विशेषज्ञ थे। फिर धार्मिक कट्टरता की वजह से संगीत को संरक्षण न देने के बावजूद भी औरंगज़ेब संगीत के सिद्धांत पक्ष का ज्ञाता था और उसके समय मान कौतूहल व संगीत परिजात का फारसी, ये जो संगीत ग्रंथ थे जिनका फारसी में अनुवाद हुआ। फिर औरंगज़ेब के पश्चात मोहम्मद शाह के काल में संगीत का अभूतपूर्व विकास हुआ और वह स्वयं भी संगीत उसको प्रिय था और वह प्रसिद्ध, स्वयं भी प्रसिद्ध गायक था और उसने अनेक ख्यालों की रचना भी की थी। सदारंग व अदारंग दोनों ख्याल गायकी के महान परिवर्तक थे और इसी समय तराना, दादरा, गज़ल आदि संगीत विद्याएँ विकसित हुई। दरबारी संगीत में लोक संगीत को भी शामिल किया गया, जैसे ठुमरी, ठप्पा आदि। फिर स्थापत्य कला पर नज़र डालें तो सल्तनत काल की तरह ही मुगल काल में भी प्रारंभिक दौर की जो स्थापत्य कला है उसमें देसी व इस्लामी वास्तु शैलियों का मिश्रण था। मुगल सम्राट बाबर ने ईरानी शैली में ज्यामितीय आधार पर बागों का निर्माण करवाया। फिर अकबर के काल के स्थापत्य का जो प्रथम उदाहरण है हुमायूं का मकबरा, यह विशाल दिग्बंधीय प्रणाली से निर्मित है और इसे ताजमहल का पूर्वगामी कहा जाता है। तो अकबरकालीन जो स्थापत्य कला है वो हिंदू मुस्लिम ईरानी, हिंदू मुस्लिम शैलियों का सम्मिश्रण थी। हिंदू व देसी विशेषताओं में राजपूत इस्लामिक पद्धति, हिंदू व देसी विशेषताओं में राजपूत शैली, बौद्ध विहार शैली, सहतीरों का प्रयोग, किलेनुमा संरचना आदि प्रमुख है। जबकि जो ईरानी मुस्लिम शैली की जो विशेषताएँ हैं उनमें है दोहरी गुंबदों का प्रयोग, मेहराब, नक्काशी, इस्लामिक पद्धति से चित्रांकन। ये थी मुस्लिम शैली की विशेषताएँ। तो इस काल के स्थापत्य में गुंबद, मेहराब, संगमरमर का कम प्रयोग व लाल बलुआ पत्थर का ज़्यादा प्रयोग एक तरफ़ मितव्ययिता को दर्शाता है और इन भवनों के निर्माण का जो उद्देश्य है वो था आवश्यकता, भावना, व्यवहारिकता तथा अध्यात्मवाद पर आधारित, न कि अतिशय सौंदर्यता का प्रदर्शन करना था।
इस काल के जो प्रमुख भवन हैं अकबर के समय के, वो है फतेहपुर सीकरी स्थित जामा मस्जिद, बुलंद दरवाज़ा, मरियम का महल, पंच महल आदि प्रमुख इमारतें थी। फिर मुगल सम्राट अकबर के पश्चात मुगल स्थापत्य कला में इस्लामी पद्धति का प्रयोग बढ़ता ही गया और जहांगीर के काल में पच्चीकारी की नई विधि पित्रादुरा का प्रयोग प्रारंभ हुआ। पित्रादुरा के अंतर्गत क्या था कि जो कीमती रत्न और पत्थर थे वो संगमरमर पर जड़े जाते थे और इसका जो प्रथम उदाहरण है वो था एतमादुद्दौला का मकबरा। सिकंदरा स्थित अकबर का मकबरा पांच मंजिला इमारत है जो कि भारतीय बौद्ध विहारों व चीन की खमेर वास्तुकला से प्रेरित है। फिर स्थापत्य कला में अपन देखें तो जो शाहजहां का काल है वो मुगल वास्तुकला का स्वर्णयुग था और इस युग में संगमरमर व पित्रादुरा का प्रयोग आम हो गया था, यानी सामान्य, जिसके कारण शाहजहां ने अकबर कालीन बलुआ पत्थर की कुछ इमारतों को संगमरमर में भी परिवर्तित करवाया। अमरूदी गुंबद, दांतेदार मेहराब, चार कोनों पर मीनार, बाग व झरने, सम्मित संरचना आदि शाहजहां के समय के जो भवन बने थे उनकी विशेषताएं थी। और इस युग की इमारतों में शान शौकत, भव्यता की वजह से मौलिकता और सजीवता की कमी रही। ताजमहल, लाल किला, जामी मस्जिद, मोती मस्जिद आदि इस काल की प्रमुख स्थापत्य कृतियाँ थी। फिर औरंगजेब के समय में स्थापत्य कला का ज़्यादा विकास नहीं हो सका और भवनों का इस्लामिक स्वरूप अधिक दृढ़ होकर उभरा। और इस समय की जो प्रमुख इमारतें हैं वो है सबिया का मकबरा, बादशाही मस्जिद, लाल किले की मोती मस्जिद आदि। तो इस स्थापत्य एवं कला को भारतीय कला के सम्मिश्रण एवं ईरानी कला और इस्लामिक कला के प्रभाव के आधार पर अपन इसको इंडो इस्लामिक शैली के नाम से भी अभिहित कर सकते हैं। तो निष्कर्षतः है मुगल काल में कला व स्थापत्य का क्रमिक विकास हुआ, जो कि समयानुसार परिवर्तन के साथ दिखाई पड़ता है और हिंदू मुस्लिम संस्कृति के आदान प्रदान का प्रभाव मुगलकालीन कला व स्थापत्य के उदाहरणों से भी स्पष्ट होता है और इसके मिश्रण से एक नवीन और प्रशंसनीय शैली का विकास हुआ, जिसने मुगलकालीन कला व स्थापत्य को अद्वितीय स्वरूप प्रदान किया।